तो चलिए देखते हैं यह contactless sanitizer dispenser machine का installation यह जैसे की wall mounted है तो इसके लिए हमें machine के साथ 2 screw और wall plug मिले है तो इसे हमें drill machine के help से wall में drill करना है और यह screw install करना है machine के पीछे हमें 2 keyhole दिये है तो screw के help से हमें इस machine को टांगना है तो हम लोग अभी wall पे marking कर लेता है तो अभी हमने machine को wall mount कर लिया है तो machine के साथ जो adapter मिला है उसे हम plug-in कर ला है यहाँ पे DC jack दिया है तो हमें वहाँ पे plug-in करना है तो यह adapter हमें socket में लगाना है अभी हमने adapter को 220 वोल्ड supply पे लगा लिया है तो जैसे आप देख सकते है adapter का LED अन हो गया है और यहाँ पे machine में भी LED अन हो गया है जो दिखा था है कि हमारे system में power आ रहा है तो machine में अभी just sanitizer refill करके हम machine को use कर सकते है